अरे जल्दी आ जाओ ऊपर।
दिल्ली के Old Rajendra Nagar में पोल पे ना नंगे तार लटक रहे हैं, जिसकी वजह से एक बच्चे की जान भी गई है एक हफ्ते पहले, अगर आपने देखा होगा तो। और ये बोलते हैं कि फ्री है लाइट बिल वहाँ पे, और उसका डबल चार्ज कर रहे हैं बच्चों के साथ, मतलब खुलेआम लूट मचा रखी है। हेलो नमस्कार गाइस, आप लोग अभी यूट्यूब पे या न्यूज़ चैनल्स पे आप देख रहे होंगे कि तेज़ी से एक वीडियो वायरल हो रही है, जिसका मैंने एक वीडियो मेरे चैनल पे भी डाला था, उसका लिंक मैं आप आपके साथ शेयर करूंगी, आप प्लीज़ उसको देखिएगा। जैसे सत्ताईस जुलाई को एक हादसा हुआ दिल्ली Rau Coaching Centre में। वहाँ पे अचानक से पानी भर गया बेसमेंट में और 10 से 15 मिनट में तीन बच्चों की जान चली गई, जो कि 21, 25 और 23-24 साल के ही बच्चे थे। दिल्ली सरकार हमेशा बोलती है कि वो वहाँ पे लाइट्स बिल हमने फ्री कर दिया है, बट जहाँ पे मैंने देखा कि वो लोग बोल रहे हैं कि जहाँ पे छः रुपये पर यूनिट है, वहाँ पे बच्चों से वो लोग बारह रुपये, चौदह रुपये या सोलह रुपये पर यूनिट ले रहे हैं। सो फ्री तो नहीं है, बट आप डबल ले रहे हो। और जो पीजी है वहाँ पे, वो अगर आप देखा जाए तो नॉर्मली जो बाथरूम का साइज़ होता है उतना ही साइज़ का एक रूम है, जिसमें दो से तीन बच्चे शेयर करते हैं और पर बच्चे वो नाइन थाउजेंड का रेंट पे करते हैं, प्लस उनको उनसे ब्रोकरेज भी लिया जाता है। और अभी जब इतना सारा वीडियो वायरल होने के बाद वहाँ पे जो वहाँ की लोकल पुलिस है उन्होंने एक्शन लिया, तो सारे के सारे पीजी बोलिए या लाइब्रेरीज़ बोलिए या जो कोचिंग सेंटर थे वहाँ पे सब लोगों ने लॉक कर दिया और लॉक करके रातों रात वहाँ से गायब हो चुके हैं। वहाँ पे जो हादसा हुआ वो मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करती हूँ।
Guys, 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 quick. Quick, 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 quick. अरे जल्दी आ जाओ ऊपर। कोई नीचे रहा तो नहीं? वीरज कोई नीचे तो नहीं रहा?
अभी आपने जो देखा वीडियो, उसमें आपने देखा कि कितने फ्लो में पानी था और उसको सिर्फ कवर करने के लिए एक गेट लगा दिया था और एक गाड़ी तेज़ी से गई और वो उससे गलती से लग गया और वो जो गेट था वो टूट गया और पानी अचानक से घुस गया। उस ड्राइवर को भी अरेस्ट कर लिया गया है और और पाँच छः लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है जो इतने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट चलाते हैं। बच्चे वहाँ पे दो से ढाई लाख रुपया पर बच्चा वहाँ पे फ़ीस भर रहा है। माँ बाप इस इससे भेज रहे हैं बच्चों को कि मेरे बच्चे वहाँ पे सेफ़ हैं, वो अच्छे से पढ़ के कल को बड़े पोस्ट पे I S P U P S C की परीक्षा दे रहे हैं। वो आप लोग इतने बड़े बड़े ये वादे करते हैं कि आप आओ, हम आप, आपको एथिक्स सिखाते हैं, हम आपको ये सिखाते हैं। जब बच्चों से ये पूछा गया कि आप लोग इतने बाहर से मतलब भी बच्चे आ रहे हैं, बाहर बाहर के स्टेट से भी, तो आप क्यों इतना जान जोखिम में डाल के यहाँ पे पढ़ने के लिए आते हैं? क्योंकि वहाँ पे जो जो बेसमेंट में एक तो अलाउ भी नहीं है, वहाँ पे एनओसी भी उन लोगों को नहीं दिया गया है कि आप वहाँ पे क्लासेस वगैरह चलाएं, क्योंकि बहुत रिस्की है। एक ही एंट्री है, वो भी इतनी ख़राब है कि अचानक से अगर कुछ हादसा हो जाए तो आप ज़्यादा लोग बाहर भी नहीं आ पाएंगे। और एक एक बेसमेंट के कोचिंग जो सेंटर ये लोग चला रहे हैं, वहाँ से सौ से पचास पाँच सौ बच्चे हैं जो पढ़ते हैं एक टाइम में। इतने बच्चे अचानक से कोई नहीं निकल सकता। और सारा कुछ प्लाई का काम किया गया है। अचानक से मान लीजिए अगर शॉर्ट सर्किट हो जाता है या आग लग जाती है तो कोई भी बच के नहीं निकल पाएगा। बच्चे वहाँ पे जो हैं नौ नौ दस दस हज़ार रुपया आपको रेंट दे रहे हैं, वो उन वो अपनी जान जोखिम में डाल के पढ़ रहे हैं वहाँ पे। वहाँ पे अगर आप जाएं तो सांस भी लेना नहीं आ रहा है। और इस पे भी उनकी सेफ्टी तो नहीं है। जब उन बच्चों से पूछा गया कि आपको ऑनलाइन क्लासेस अलाउ कर रहे हैं तो आप क्यों नहीं कर रहे हैं, तो बच्चों का कहना था कि हम लोग को इतना सारा सपना दिखा देते हैं ये लोग कि आप यहाँ पे आओगे और आप एक बार मतलब ऑफिसर बन के ही निकलोगे, हम आपको ऐसा सिखाएंगे, हम आपको ये करेंगे। तो इतने बड़े बड़े सपने लेके बच्चे आते हैं, किस बेसिस पे आप ये सब कर रहे हैं और कैसे सरकार आपको अलाउ कर रही है? वहाँ पे जो लोकल पुलिस है या जो वहाँ की जो लोकल मेयर हैं या वहाँ के जो ओनर हैं या जो पॉलिटिक्स लोग हैं, वो कोई भी देखने को तैयार नहीं है। एक घंटे में न्यूज़ वालों ने वो सब कुछ ढूंढ के निकाल लिया कि वहाँ पे क्या-क्या कमियाँ हैं, वहाँ के रोड अच्छे नहीं हैं, वहाँ पे जो क्लासेस हैं वो अच्छे नहीं हैं। तो इतने साल से क्यों आप लोग सोए हुए हो? और एक लड़की ने वहाँ पे, तनिष्का तिवारी करके एक लड़की है, उन्होंने कंप्लेन भी दिया था आज से एक दस, दस दिन पहले कि यहाँ पे ये ये प्रॉब्लम्स हैं। वहाँ ने उन्होंने बाकायदा वो पूरी डिटेल में लिखा हुआ है कि यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो सकता है, यहाँ पे आ, मतलब बाढ़ आने के चांसेस हैं।
सो, उन्होंने वहाँ पे एक कोड उनको दे दिया कि हाँ आपका जो कंप्लेन है वो दर्ज कर लिया गया है, इस पर एक्शन लिया जाएगा, बट एक्शन नहीं लिया गया और ये हादसा हो गया। आज उनकी जो फैमिली है वो रो रो के परेशान हुई जा रही है, बट।